हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Advance JavaScript के अंदर Optional chaining के बारे में। और ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इंटरव्यूज में भी पूछा जाता है, सो ध्यान से समझना है इसको। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Optional chaining ये होती क्या है, इसका यूज़ क्यों और कैसे करते हैं। देन हम लोग एक Object बनाएंगे ताकि Optional chaining को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देख पाएँ। और हम लोग इसके एग्जाम्पल तीन तरीके से देखेंगे, Object के साथ, function के साथ और array के साथ भी। ये हमारी Advance JavaScript की playlist है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है आपको JavaScript में एक्सपर्ट बनाने के लिए और इंटरव्यू क्रैक करने में भी आपकी काफ़ी हेल्प करेगी। सो पूरी playlist देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। अब पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि Optional chaining होती क्या है। इसकी डेफिनेशन बताने से पहले मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, उससे ना आप आराम से इस चीज़ को समझ पाओगे। देखो, हमारे पास एक Object है जिसका नाम है यूजर, इसके अंदर नाम है और एड्रेस है, और एड्रेस के अंदर सिटी हम लोगों ने बता रखी है यहाँ पे वंडरलैंड। अब हमने क्या करा, इसको कंसोल डॉट लॉग करवाया, बट लॉग इसकी कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज करवा दी जो इसके अंदर अवेलेबल ही नहीं थी, जैसे कि यूजर, ये तो ठीक है Object का नाम है, देन एड्रेस यहाँ पे आ गया, उसके बाद में स्ट्रीट डॉट हाउस नंबर, ये हम लोगों ने कंसोल डॉट लॉग करवाया, बट यहाँ पे ये तो अवेलेबल ही नहीं है। इस केस के अंदर यहाँ पे क्या होगा, डेफिनेटली हमें एरर मिलेगा। अब आप बोलोगे कि जब आपको पता है कि यहाँ पे स्ट्रीट और हाउस नंबर नहीं है तो क्यों प्रिंट करवा रहे हो, मत प्रिंट करवाओ ना। देखो, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके पास सिमिलर Object होते हैं, बट कुछ Object के अंदर डाटा पूरा होता है, किसी किसी Object के अंदर कम होता है। मान लो आपके पास कोड के अंदर ही एक सेम Object है जिसको आप प्रिंट करवाते हो, और वहां पे जो स्ट्रीट और हाउस नंबर है ना वो यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, और इन दोनों के लिए आप लोग किसी तरीके से कॉमन कोड यूज कर रहे हो, तो इसीलिए आपने यहाँ पे भी street dot house number print करवा दिया। तो सेकंड केस में यहाँ पे स्ट्रीट और हाउस नंबर है तो एरर नहीं मिलेगा, बट इसके अंदर एरर मिलेगा। तो इस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, इस केस में हम लोग यूज करते हैं Optional chaining. ये क्या करती है, ये ना डॉट से पहले क्वेश्चन मार्क लगा देती है और चेक करती है कि प्रॉपर्टी जो हम लोग यहाँ पे प्रिंट करवा रहे हैं ये एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है। अगर वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती है तो वहां पे अनडिफाइंड हमें आउटपुट मिल जाती है, और वो चीज़ एग्जिस्ट करती है तो हमें उसकी प्रॉपर वैल्यू मिल जाती है। यानी कि कहने का मतलब ये है, इस केस में एरर नहीं मिलेगा आपको, ज़्यादा से ज़्यादा अनडिफाइंड या फिर नल चीज़ें मिल जाएंगी। तो इसलिए हम लोग कहते हैं कि optional chaining allow you to safely access properties of potentially null और अनडिफाइंड Object without raising error. ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि Optional chaining आपको अलाउ करती है प्रॉपर्टीज को एक्सेस करने के लिए, जो कि पॉसिबल है कि वो प्रॉपर्टीज नल भी हो सकती हैं, अनडिफाइंड भी हो सकती हैं, और जब आप इनको Optional chaining के साथ एक्सेस करोगे तो आपको एरर्स नहीं मिलेंगे। ठीक है, आपको अनडिफाइंड मिल सकता है बट एरर्स नहीं मिलेंगे। और ये Optional chaining है ना, ये एक्मास्क्रिप्ट 2020 के अंदर इंट्रोड्यूस करा गया था। सो एडवांस टॉपिक है, ये मैं आपको बता देता हूँ। अब इसको हम लोग प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके देखते हैं। मेरे पास यहाँ पे एक छोटा सा ऑब्जेक्ट है जिसका नाम है यहाँ पे स्टूडेंट और इसके अंदर पर्सनल डाटा है यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे देख पा रहे हो पर्सनल डाटा है। देन मैं इसको कंसोल डॉट लॉग करा दूँ। हाँ, एक चीज मैं आपको बताता हूँ, इसको जो ये ऑब्जेक्ट है ना, इसको मैं यहाँ पे भी रन करूंगा और ब्राउजर के ऊपर भी रन करके, करके दिखा दूंगा लास्ट में। सो डोंट वरी, ठीक है। एक बार के लिए मैं आपको टर्मिनल पे रन करूंगा, देन ब्राउजर पे भी हो जाएगा। सो ये मत सोचना कि पहले हम लोग ब्राउजर पे क्यों नहीं कर रहे हैं, पहले सारा का सारा कोड मैं टर्मिनल पे ही रन करके दिखाने वाला हूँ आपको, उसके बाद ब्राउजर पे करेंगे। सो मैं यहाँ पे अच्छा थोड़ा सा मैं इसको मिनिमाइज कर दूँ क्या, हाँ अब थोड़ा प्रॉपर दिख रहा है। सो हम लोग क्या करते हैं, कंसोल डॉट लॉग करता हूँ मैं यहाँ पे, लॉग करा और लॉग मैंने क्या करा, student dot personal data dot city. Obviously हमें इसका आउटपुट मिलेगा। अगर मैं यहाँ पे करता हूँ node and then optional chaining, तो हमें यहाँ पे नोएडा मिल गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब मैंने यहाँ पे क्या करा, पर्सनल डेटा की जगह पे मैंने कर दिया कॉलेज डेटा, और कॉलेज डेटा के अंदर मैंने मांग ली इसकी आईडी। अब इस केस में क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे इसको प्रिंट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे मिला एरर। ये कह रहा है कि जो आप आईडी प्रिंट करवाने की कोशिश कर रहे हो ना, ये एग्जिस्ट करती नहीं है। बट मान लो एक और यहाँ पे स्टूडेंट है इस तरीके से, ठीक है, स्टूडेंट तो हो सकता है ना एक या दो में, मान लो एक और ऑब्जेक्ट है यहाँ पे स्टूडेंट वन के नाम से, बट उसके अंदर सेम प्रॉपर्टी जो हमारे पास यहाँ पे है ना कॉलेज डेटा, मान लो कि यहाँ पे कॉलेज डेटा एंड देन इसके अंदर हमारे पास आईडी, और आईडी के अंदर है यहाँ पे लेट से टेन दे दिया, एंड देन यहाँ पे इसमें डाल दिया ब्रांच, ब्रांच हम लोग डाल देते हैं सी एस कंप्यूटर साइंस, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब इसके अंदर अगर मैं यहाँ पे जो स्टूडेंट वन है इसको प्रिंट करता हूँ तो इसके अंदर तो एरर नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पे टेन आ गया। तो यहाँ पे कहने का पॉइंट क्या है कि बहुत बार ऑब्जेक्ट्स के लिए हम लोग सेम आउटपुट यूज कर रहे होते हैं, बट किसी किसी में डाटा होता है, किसी किसी में नहीं होता, ठीक है। तो इस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा कि एरर ना आए, पॉइंट ये बनता है सीधा सा, ठीक। सिंपल सा मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाऊंगा यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, बिकॉज दोनों ही चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, ना ही कॉलेज डाटा और ना ही आईडी, तो दोनों ही अनल हो सकते हैं। अब मैं यहाँ पे करूँगा ओके, अच्छा कॉलेज वन नहीं, कॉलेज स्टूडेंट वन नहीं, स्टूडेंट आएगा, बिकॉज स्टूडेंट वन तो हम लोगों ने हटा दिया। इसको मैं क्लियर करता हूँ, देन इसको मैं यहाँ पे प्रिंट करने की कोशिश करता हूँ एंड आप देखोगे यहाँ पे अनडिफाइंड मिल गया, बट बेटर है कि हमें एरर नहीं मिला। अगर मैं यहाँ पे एक बार इन दोनों को हटा देता हूँ तो आप देखोगे कि हमें यहाँ पे एक बड़ा सा एरर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग ऑब्जेक्ट के साथ में आ, वापस लगा देता हूँ क्वेश्चन मार्क, हम लोग ऑप्शनल चेनिंग यूज कर सकते हैं, राइट। सो ये बेटर है। ओके, अब हम लोग क्या करते हैं, इसको मैं एक बार के लिए रखता हूँ साइड में, कमेंट आउट कर देता हूँ। मैं यहाँ पे एक और ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, लेट मैंने इसका नाम रख दिया अदर, ठीक है। अब अदर के अंदर क्या है कि एक तो लेट से नेम है, ठीक है, बट जो ये नेम है ना, ये एक प्रॉपर्टी नहीं, एक फंक्शन है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से एक फंक्शन है और ये बेसिकली क्या करता है, रिटर्न करता है मे बी anil Sidhu, ये रिटर्न करता है, ठीक है। देन अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूं लॉग और लॉग के अंदर लिखता हूँ अदर डॉट नेम function, तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा? ऑब्वियसली जो मुझे आउटपुट चाहिए मुझे मिल जाएगी। यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे anil Sidhu मिल गया। बट मान लो ये इसके अंदर अवेलेबल ही नहीं है, तो और मैं यहाँ पे इसको प्रिंट करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो क्या मिलेगा मुझे? एरर मिलेगा, बिकॉज ये function है ही नहीं। इस केस के अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं अगर हम लोग श्योर नहीं कि function अवेलेबल है या नहीं है? सिंपली यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दो तो काम करेगा जी नहीं, यहाँ पे आपको डॉट भी लगाना पड़ेगा। अब देखना, अब आपको यहाँ पे एरर नहीं मिलेगा, क्लियर कर देता हूँ, अब आपको यहाँ पे मिलेगा अनडिफाइंड, ठीक है। अब सेम इसी तरीके से यहाँ पे हमारे पास एक फ्रेंड्स भी है, मान लो, ठीक है, अदर के फ्रेंड्स भी है, ठीक है, और फ्रेंड्स की पूरी लिस्ट है, जैसे कि array है और यहाँ पे है सबसे पहले नेम, नेम है यहाँ पे सैम, उसके बाद में यहाँ पे है आ, ये हमारे पास एक Object हो गया, ठीक है। अब सिमिलरली अगर आपके पास एक दूसरा Object भी है, लेट्स से कि यहाँ पे मैं करता हूँ दूसरा Object बनाता हूँ नेम पीटर, इनकी कुछ और डिटेल भी हो सकती है मान लो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ कि इसको एक बार क्लिक कमेंट आउट कर देता हूँ, देन मैं यहाँ पे करता हूँ लॉग और देन अदर डॉट फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स का जो फर्स्ट array है जीरो वाला उसका डॉट नेम ये प्रिंट करवा लेता हूँ मैं, तो क्या मुझे मिलेगा? ऑब्वियसली मुझे सैम मिल जाएगा, यहाँ पे सैम मिल गया। बट मान लो कि ये वाला यहाँ पे प्रॉपरली है ही नहीं, देन अब आप इसको फिर से करते हो तो आपको यहाँ पे क्या मिलने वाला है? एरर। इस केस में क्या करोगे आप लोग अगर आपको फिर से एरर मिलता है तो जो array है ना इसके जस्ट पहले आप इस तरीके से क्वेश्चन मार्क लगा सकते हो, ठीक है। एंड ऑब्वियसली ये एक Object है, इसके पीछे भी आप यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दो। मैंने एरर का बताना था यहाँ पे जो मैंने आपको बता दिया। एंड देन अब मैं इसको क्लियर करता हूँ, देन इसको नोट को रन करेंगे, let me see, okay so यहाँ पे कह रहा है कि ओके सो एक्चुअली ना हमें यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क लगाना पड़ेगा डॉट से पहले एंड डॉट से पहले, right. And now you will find कि इसको मैं एक बार क्लिक क्लियर कर देता हूँ, देन इसको फिर से प्रिंट करवाऊंगा एंड अभी आप देखो यहाँ पे आपको अनडिफाइंड मिल रहा है, राइट। तो आप इस तरीके से Object के array के साथ भी लगा सकते हो। बट लेट्स से कि आपके पास यहाँ पे इस तरीके से एक ब्लैंक array होता, राइट, देन आपको यहाँ पे तो आ, लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, बट अगर आप सही पे यहाँ पे चेक करते तो देखो यहाँ पे लगाने की जरूरत नहीं पड़ती आपको। बट अगर आप डायरेक्टली यहाँ पे नेम को प्रिंट करवाते इस तरीके से तो आपको डेफिनेटली एरर मिलता नेम का। इस केस में आप लोग जस्ट यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा सकते हो Optional chaining के लिए, राइट। सो इसको यहाँ पे हटाता हूँ एंड आप देख पाओगे प्रॉपरली काम कर रहा है। बट अगर हमारे पास यहाँ पे फिर से नाम आ जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे कर लेते हैं हम लोग नाम, तो आपको ये प्रॉपरली आउटपुट भी मिलेगा, राइट। ऑलराइट, तो इस तरीके से हम लोग Optional chaining को बेसिकली Object, array और function के साथ यूज़ कर सकते हैं। इसमें कुछ डाउट, कुछ कंफ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। एंड देखो, आपके लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, प्लीज़ डू दैट। और ये मेरा पेटीएम का और गूगल पे का डोनेशन नंबर है, अगर आप लोग डोनेशन करना चाहते हो तो। Thank you so much guys, thank you so much for watching this part.